जए हिन दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम लिए कर आए हैं आपके लिए हिंदी साइथ के बहुत ही मात्पुन कॉशन आंसर प्रेक्टेस सेट अपना तेरवा है बारा प्रेक्टेस सेट हो चुके हैं तब है वीडियो भी आप बहुत ही मात्पुन कॉशन आंसर हैं तो वीडियो को पूरा अवस्य देखें अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेर लाइक अंदब आए ओल पर क्लिक करें ताकि ओल वीडियो की जानकारी सबसे पहली आप क्या तक पहुंचे आप कमेंट में आंसर जरू बताएं क्या होगा इसका सही आंसर तो आपका हैं आप जो सही आंसर है विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर है यानि कि फारसी हिंदी सब्द कोस आपका हैं अंगला कॉस्चन है किस समीक चेक ने विद्धापती की पदावलियों को जीव और प सही आंसर विकल्प नंबर बी आनंद कुमार सौमी आपका यहां पर सही आंसर है विकल्प नंबर बी राइट आंसर है अंगला कॉस्चन है यहां पर पूंचा गया है सिंदी भासा का विकास अब ब्रंस की किस बोली से माना गया है तो सिंदी भासा का विकास बताने अब ब तो आपका question number 4 का जो सही answer है वह अपराध आपका यहाँ पर विकल्ब नंबर जो भी दिया गया है वह आपका यहाँ पर सही answer है अपराध right answer है अंगले question है सब रस की रशिनकार कौन है तो यहाँ पर आपके लिए बताना है question number 5 का सही answer क्या होगा सब रस की रशिनकार बताना है आपके यहाँ पर चार विकल्ब भी दे गया है question number 5 है और आपका सही answer है मुली बज़ी विकल्ब नंबर एक आपका right answer है अंगले question क्या है देखे अंगले question आप से पूंचा गया है क्या पूंचा गया है ब्यक्सी का मजार उपन्यास किसका है तो च्छे का सही answer आपका यहाँ पर जो है बैए विकल्ब नंबर एक आनिकी प्रताप नारायन स्रीवास्तव आपका यहाँ पर सही answer है विकल्ब नंबर एक right answer है अंगले question है सरवस्ति पत्रिका के प्रतम संपादक है तो प्रतम संपादक है महावीर पर साथ दोबेदी स्याम सुंदर दास आपका यहाँ पर सही answer है अंगले question क्या पूशा गया है काप हेत्वों में विद्पत्ति का सही अर्थ है तो क्या है यहाँ पर इसका सही अर्थ बताना है सब्द ग्यान परिश्रम या प्रगाड पांडेत्य या लोक ग्यान यह आपकी चार विकल्ब है question number 8 का सही answer बताना है तो 8 का सही answer है सब्द ग्यान आपका यहाँ पर सही answer है विकल्ब नमबर 1 आपका सही answer है काप विकुणों की प्रतिष्ठ आपक आपक आचार है महत्तुपूण question पूशा गया है यह आपके लिए बहुत ही महत्तुपूण है तो काप विकुणों की प्र तक रुद्रट ए आपकी चार विकल्प दे गए हैं, question number 9 है, और 9 का सही answer है, विकल्प number B आनकी बामन, आपका यहाँ पर सही answer है, बामन जिन्हों ने बताया है, उनका सही answer है, विकल्प number B राइक answer है, अंगले question है, बे दिगदा भंगी भनीती, किसका सूत्र है, तो इस सूत् किसका है, चार विकल्प आपकी यहाँ पर दे गए हैं, महत्वण question है, question number 10 और 10 का सही answer है, बामन, कुंतक, भामय, अब पैदिक्षित, तो question number 10 का सही answer, विकल्प number B आनकी कुंतक आपका यहाँ पर सही answer है, कुंतक जिन्हों ने बताया है, उनका राइक answer है, अंगले question क्या है question number 11 यहाँ पर पूंचा गया है, हट योग का पिरभाव किस कभी पर पड़ा, question number 11 है, 4 विकल्प है, महत्वण question पूंचा गया है, स्वंभो या घाग भंडरी, भंडरी, या गोरखनात या पौस्पदंत, हट योग का पिरभाव किस कभी पर पड़ा, तो आपका सही answer, गोर गणना नहीं होती है, तो किस की गणना नहीं होती है, प्रभाव संकलन, समय संकलन, इस्तान संकलन, या कारि संकलन, question number 12 है, 4 विकल्प दे गया है, और आपका सही answer है, विकल्प नंबर, एक आपका right answer है, आनकी प्रभाव संकलन, प्रभाव संकलन की गणना नहीं होती है, अं भागी रत मिस्र नगेंद्र रामविलास सर्मा question no.13 है right answer विकल्प no.D रामविलास सर्मा आपका यहाँ पर विकल्प no.D सही answer है अंगला question क्या पूँचा गया है तुलसी दास की किस रशिना में संते महंतों की लक्षण बर्णत हैं बनने थें यह आपके लिए बताने है पारवती मंगल जान की मंगल बेराग्य संदीपनी या रामग्या प्रसने तो question number 14 है और आपका यहाँ पर जो सही आंसर है बेराग्य संदीपनी आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प number C right answer होगा जय बर्दमान नाटक की लिखा कौन है question number 15 का सही आंसर बताईए यहाँ पर 15 का सही आंसर क्या होगा उदै संकर भट रामकुमार बर्मा सेट गोबिंदे दास या उपेंदर नात असके question number 15 है चार विकल्प आपके हाँ पर दिये गए हैं और आपका सही आंसर है विकल्प number B य मुकुल नामक कवीता संग्रा किसका है मुकुल नामक कवीता संग्रा है तो नरेंदर सर्मा माखनलाल चतुरवेदी गया परसाद या सुभद्रा कुमारी चोहान question number 16 है और चोहान आंसर है यहाँ पर है आपका सही आंसर 16 का क्या होगा right answer सुभद्रा कुमारी चोहान विकल् नमबर D जिनों ने बताया है उनका सही आंसर है बिलकुल सही right answer है अंगला question question number 17 यहाँ पर पूंचा गया है चक्र कल्ब के रचनाकार कौन है तो यहाँ पर आपकी ऐसे ऐसे question है जो बहुत ही महत्तुपूर्ण है और कठेन question है यह आपके तो question number 17 का सही आंसर होगा आपका य गॉस्टन है जिएखब एक interview किसकी रचना है आपके लिए बताना है रचना किसकी है तो question number 18 है अपना 18 का सही आंसर है रहत खाते हैं जाता है महत्तुपूर्ण question ओपूंचा गया है question number 19 आला जो है आला किसी रितू में गाये जाता है बसंत बरसा ग्रीस में हेमंत यहाँ पर हेमंत लिखा है तो बताइए क्या होगा इसका सही आंसर तो यहाँ पर question number 19 है 19 का सही आंसर है आपका बरसा बरसा रितू आपका सही आंसर है बरसरसरीटू में गायے जाता है आलाँ बरसरेटू राइट आंसर है सही नाट बित्यां कितने पिरकार की हैं ये आपके लिए बताना है 5, 4, 7, 9 ये आपके चार विकल्प है question number 20 का सही आंसर बताना है not बित्यां कितने पिरकार की है तो आपका सही आंसर है question number 20 का विकल्प number B आनि की चार पिरकार की हैं कितने पिरकार की हैं चार पिरकार आपका राइट आंसर है अंगला question है रस निस्पत्ती के संदर में अनुमिती बाद की स्तापना किसने की तो अनुमिती बाद की स्तापना जो की है वह किसने की भट लोलाट ने भट नायग 안 ने अभिन गुप्त ने या संकुख़ई तो यह आपके चार विकल्प है कोशे बार विकल्प एकक्स है एकके किस का सही आंसर है विकल्प नंबर डी यान की संकुख़ई आपको आपका यह आंसर है अंगला कॉस्चन यहां पर पूंचा क्या है रण मल्ले चंद काब्बे किसने रचा है इसकी रचेता है जगने के या सिरीधर नर्पती नाले भट केदार तो कॉस्चन नमबर 22 का सही आंसर आपका जो यहां पर है वह आपका क्या राइट आंसर तो विकल नमबर भी आइट आंसर है शरीधर आपका सही आंसर है विल्कुल सही अंगला कॉस्चन क्या पूंचा क्या है कॉस्चन नमबर 23 आप से यहां पर पूंचा क्या है जैदेव से प्रभावित विद्यापती की कौन सी रचना है पदावली है या किरती पता का है किरती लता है या कोई नह ग्यानसरी साखा का कभी कौन नहीं है नहीं है पूछा है आपसे तो कौन नहीं है यह आपके लिए बताना है तो ग्यानसरी साखा का कभी कौन नहीं है मलूक दास कभीर दास कुमबन दास सुंदर दास तो कौशन नमबर 25 का सही आंसर विकल्प नमबर C आनी की कुमबन दास आपका सही आंसर होगा अंगले कौशन है विरमत गीत पर संगे की कता का बनन भागबत के किस अध्या से लिया गया है तो भागबत क जो दसम इसकंद अध्या से लिया गया है अंगला कॉस्चन है रसकान की गुरू का नाम बताना है तो रसकान जो थे रसकान इनकी गुरू कौन थे आपके लिए यहाँ पर बताना है तो इनकी गुरू कौन थे बताई यह महत्वपुन कॉस्चन यहाँ पर पूंचे गया है औ और आपका सही आंसर होगा, यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर, तो आपका 27 का विकल्प नंबर C, आनिकी बिठलनाथ, आपका यहाँ पर सही आंसर है, अंगला कॉस्चन, क्या है, सब्दार्थाव सही तव का अब्यम, किस कभी न का का लक्षन है, तो दंडी, भामय, भामन question number 28 चार विकल्प आप कहां पर दिये गए हैं और 28 का सई आंसर है आपका क्या है right answer 28 का विकल्प नंबर B आने की भाम है आपका सई आंसर है अंगला question क्या है देखिए अंगला question आपसे यहां पर पूँचा क्या है अमिय हला हल मद भरे सेत स्याम रत नार एह दोहा किस पुस्तक में बढ़ने थे यह आपके लिए बताना है question number है अपना 29 और 29 का सई आंसर है अमिय हला हल मद भरी हला हल होगा यहां पर मद भरी सेत स्याम रत नार तो एह दोहा किस पुस्तक में बढ़ने थे इसका सही आंसर विकल्प नंबर एक अंग दर्पन अंग दर्पन आपका सही आंसर है घनानंद किस ब्याशनों संप्रदाई की थे घनानंद बताना है घनानंद जो थे किसें ब्याशनों संप्रदाई की थे यह बताना है निमबार के संप्रदाई सकी राधा बल्ला माधव त उन्होंने इस डंग से किया, जैसे लखनव के बांड गोरा खोदाती हुए मह्टे में आती हैं, कतन सुकल किस के लिए कहा है, तो यह कतन कहा है, सुकल जी ने किस के लिए कहा है, यह आपके लिए बताना है, तो 31 का सही आंसर है आपका विकल्प नमबर एक लल्लू जी लाल विकल्प नमबर एक आपका सही आंसर है अंगला कॉस्चन है किशनायन किस विधा की रचिना है नाटक और पन्यास महाकाब भी खंड का विकल्प है कॉस्चन नमबर 32 है 32 का सही आंसर है क्या है यह आपके आंसर राजा लक्षमन से हैं, पृताब नाण मिस्र, सिद्धा राम फुलोरी, राजा से उपर सासे तारे, हिंद, कॉस्चन नमबर 33, 33 का सही आंसर बी पृताब नारैन, मिस्र आपका सही आंसर यहां पर होगा, अंगला कॉस्चन है, कालिदास के मेग दूद का अनुबाद कोन नहीं है, देखें, नहीं है, अनुबाद कोन नहीं है, यह आपके लिए बताना है, तो कालिदास के मेग दूद का अनुबाद के कोन नहीं है, तो 34 का सही आंसर है, मौहन राकेश विकल्ट नमबर D, आपका यह यहां पर सही आंसर है कौन सा नाटक स्री नवास दास का नहीं है देखिए यहां पर भी आप से नहीं पूंचा है तो कौन सा वह नाटक है जो स्री नवास दास का नहीं है तो 35 का सही आंसर है विकल्प नंबर आपका यहां पर विकल्प नंबर B यानि की महाराना प्रताप साधाणि करनए और निदंद सम WILL किसन निबंद है क्या होगा है क्या हुगा इहां पर तो सही आशर है सोखलą आपका यहाँ पर राइट आंसर जुकल के निवन्द हैं रंग दर्सन के लेखक कौन है? Q. 38 का सही आंसर यहाँ पर बताना है Q. 38 का सही आंसर क्या होगा? रंग दर्सन के लेखक सीता राम चतुरवेदी बलबंते गारगी नियमी चंदर जयन सुरेश अवस्थी Q. 38 का सही आंसर है विकल्प नियमी चंदर जयन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा अंगला Q. हिंदी जाती की आउधानना की परवड़ तक कौन है? यह आपके लिए यहाँ पर बताना है तो बताईए क्या होगा राइट आंसर राम चंद सुकले, राम बिलास सर्मा, Q. 49 का सही आंसर है विकल्प नमबर B. यानि की राम बिलास सर्मा आपका यहाँ पर सही आंसर है कौन गादी गांदी बादी सही तकार नहीं है? उपेंदर नात असक, प्रेम चंद, विश्न प्रिभाकर या जयनेंदर तो Q. 40 का सही आंसर है आपका यहाँ पर क्या है? चालि Q. 41 का सही आंसर बताना है 7, 4, 2, 6 तो यह आपकी चार विकल्प है Q. 41 का सही आंसर है D यानि की 6 छे आपका सही आंसर कौन गादी की किरतने प्रधान भीद्वानी है 6 अंगला Q. प्रितीक बादी अंदूलन का होदय कहा हुआ? तो जर्मनी, स्वीडन, इंगलेंड या फ्रा राइट आंसर होगा यानि की आपका फ्रांस राइट आंसर है अंगलें कौस्चन है भेंसा गाडी किस की रचिना है माखनलाल, चतुरवेदी, भगवती, चरण बर्मा, सुभत्र कुमारी, चोहन, महादेवी, बर्मा तो कौस्चन नमबर 43 है 43 का सही आंसर है आपका यहां विकल्प नमबर 43 का भी भगवती, चरण बर्मा आपका यहां पर सही आंसर है अंगलें कौस्चन क्या है अंगलें कौस्चन है इंदु पत्रिका संपादक कौन है अंबें का प्रसाद गुप्त गड़े संकर विध्यार्थी या मदन मोहन मालिविये देव की नंदन खत्री 44 कौस्चन यहां से पूंचा गया है आपसे और विकल्प नमबर 1 राइट आंसर है यानि की अंबेका प्रसाद गुप्त आपका यहां पर सही आंसर है अंगलें क्या है सूरज मुखी अंधेरे के किस उपन्यास है किसका उपन्यास है और किसका है यह आपके लिए यहां पर बताना है किसका है यह उपन्यास है तो आपका यहां पर जो सही आंसर है बहे बताना है तो आपका राइट आंसर 45 का विकल्प नमबर B किष्णा सोबिती किष्णा सोबिती आपका सही आंसर है किष्णा सोबिती अंगलें क्या है चिन मस्ता उपन्यास है लिखा है तो किसने पिरभा कीतान, मिर्दुला गर्ग या ममता कालिया या अलका सरावगी Q. 46, 44 का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नमबर 1 पिरभा कीतान आपका सही आंसर है अंगले Q. अलूचिना दर से किसका अलूचिना ग्रंथ है रामकुमार बर्मा, रमा संकर सुकल रसाल, गुलाब राय स्याम संदर दास Q. 47 का सही आंसर बताना है तो 47 का सही आंसर आपका यहाँ पर जो है बहे बताना है तो आपका राइट आंसर विकल्प नमबर 1 यानिकी रामकुमार बर्मा आपका यहाँ पर सही आंसर है अंगला कॉस्चन है सेलमा किस उपन्यास का पातर है सेलमा बताना है यह जो सेलमा है सेलमा यह किस उपन्यास के पातर है अपनी अजनवी पर दे की रानी मुझे चांद चाहिए नदी के दीब तो question number 48 का अपनी अजनभी आपका सही आंसर है इसके पात्र है अंगला question है प्रोर्वा किस काब्वे का पात्र है ये बताए प्रोर्वा किस काब्वे का पात्र है और वासी प्रिवास अगनी लिक या कुरू छेत्र question number 49 का सही आंसर है और वसी विकल्प नंबर एक आपका है आपका है आपका है और राइट आंसर है इलियड जनोंने बता है विकल्प नंबर एक उनका सही आंसर है तो इस परकार अपनी हाँ पर भहती महतुपुन question कबर हुए तो क्या असल लगा ए वीडियो comment में आपके लिए बताना है अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करें बेल आइकन दबाए और पर क्लिक करें ताकि आल वीडियो की जानकारी आप कहां तक पहुंचे जादा से जादा वीडियो को share करना है ताकि अनलोग भी वीडियो देख सकें और वीडियो को like करना ना पहुंचे तो आज की वीडियो में बस इतना ही सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद